Hello guys, welcome back to education IQ. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो जो मैंने सेशन स्टार्ट किए थे जिसमें 10 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको पूरा the Hindu newspaper cover करवाऊंगा। कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी आपके नॉलेज के लिए, आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड, उसको हम लोग 10 मिनट के अंदर जो है एक स्टोरी की तरह कवर करेंगे। तो आपको रेगुलरली इन सेशंस को देखना है। डेली रात को मेरा वीडियो आएगा, जैसे ही मेरा वीडियो आएगा तुरंत इसका जो लिंक है ना वो मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा। तो टेलीग्राम को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, उसका जो लिंक है ना वो मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। Monday to Saturday daily regularly night को मेरा वीडियो आएगा। तो रेगुलरली इन सेशंस को देखो, आपका नॉलेज बढ़ेगा और किस तरह से न्यूज़पेपर को पढ़ना है, अप्रोच करना है, आपको जो है वो चीज़ें धीरे धीरे समझ में आने लगेंगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का the Hindu newspaper without any time waste. मेरा नाम है अभिलाष। तो हमारी फर्स्ट न्यूज़ क्या है? One voter two states two votes. मतलब क्या है मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या है, एक वोटर जो है वो दो दो जगह पे वोट कर रहा है। अब ये पूरा मामला क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये है जो है हिली एरिया जो है ना, हिली टेरेन एरिया जो है महाराष्ट्र और जो हमारा तेलंगाना है ना उसके बॉर्डर का ये एरिया है, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें कुछ इशू चल रहा है, उसकी वजह से क्या है ना, बॉर्डर इशू है, उसकी वजह से जो वहाँ के लोग हैं ना, जो उस एरिया के जो लोग हैं, ये चंद्रपुरा डिस्ट्रिक्ट के लोग हैं जो महाराष्ट्र के, और ये क्या कर रहे हैं, तेलंगाना में भी वोट कर रहे हैं। मतलब ये डबल वोटिंग कर रहे हैं, महाराष्ट्र में भी वोटिंग कर रहे हैं और तेलंगाना में भी वोटिंग कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक थोड़ा सा डिस्प्यूटेड एरिया है दोनों स्टेट्स के बीच में, इसीलिए पता नहीं है कि ये एरिया जो है किसके अंडर में आएगा, महाराष्ट्र के अंडर में आएगा या तेलंगाना के अंडर में आएगा। इसकी से, इसकी वजह से लगभग 3023 रेजिडेंट जो है ना, उसमें से लगभग 5000 जो हैं उनके पास पावर है कि वो महाराष्ट्र में भी वोट कर सकते हैं और तेलंगाना में भी वोट कर सकते हैं। इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों कुछ नहीं है, इतनी सी ही न्यूज़ है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर हम लोग जो है वो चलेंगे। Khalistan tiger force case, NIA files chargesheet. तो जो हमारी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ना, एनआईए, उसने सैटरडे को क्या किया, फर्स्ट जो चार्जशीट रहती है ना उसको जो है वो पेश किया। खालिस्तान टाइगर फोर्स जो, अ, फोर्स केस जो चल रहा था, जिसमें जो है ना स्मगलिंग हो रही थी गन्स की, आर्म्स की, पाकिस्तान से उनको जो है वो लाया जा रहा था। तो उसमें से अमृतपाल सिंह, उसका जो उस, उसको बोलते हैं एमी, और जो अमृत सिंह से जो कि फिलिपाइन से उनको निकाला गया था और वहाँ पे जो आए हैं ये, और जस्सा सिंह है, जगनदीप सिंह है, तो जो है ना ये जो है इसको बोला जा रहा है कि ये कनाडा बेस्ड लिस्टेड इंडिविजुअल हैं, जो अर्शदीप सिंह है ना, जिसको अर्श डल्ला बोलते हैं, उन सब, उन सब ने ये जो है वो स्मगलिंग की है और इन्हीं लोगों के खिलाफ जो है ना, जो है, अ, मामला जो है एनआईए ने जो है जो चार्जशीट है उसको पेश किया है। तो ये स्मगलिंग कहाँ से होती थी? पाकिस्तान से होती थी, यही इसमें जो है वो लिखा हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, ये दीपावली के रिलेटेड न्यूज़ है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है।
इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग पढ़ेंगे जो भी आपकी थोड़ी बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। हाँ, मनीष सिसोदिया, सॉरी मनीष सिसोदिया जो है ना, जो दिल्ली के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे शायद, उनका क्या हुआ है, सॉरी एजुकेशन मिनिस्टर थे, डिप्टी प्राइम डिप्टी सीएम तो नहीं रहता है, मतलब डिप्टी डिप्टी सीएम भी थे और साथ में शायद एजुकेशन मिनिस्टर भी थे। ये अपनी वाइफ से मिलने गए, आपको पता है इनके ऊपर केस चल रहा है और काफ़ी समय से जो है ना ये पुलिस की कस्टडी में है, तो उसके बाद ही इनको थोड़ा सा मौका मिला कि ये थोड़ी सी बातचीत जो है वो कर सके। इसमें और इम्पोर्टेंट कुछ नहीं है। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है, PM woos Madigas with promise to set up panel on Supreme Court sub quota demand. Woos का मतलब क्या होता है ना, किसी को जो है इंप्रेस करने की कोशिश करना। तो एक मडिगस कम्युनिटी है, मोदी जी ने प्रॉमिस किया है कि उनके लिए जो है एक पैनल सेटअप किया जाएगा, एक कमेटी सेटअप की जाएगी। तो उन्होंने मतलब उनको जो है शेड्यूल कास्ट में उनको कोटा देने के लिए ये उन्होंने बोला है। एक हैदराबाद में रैली हुई जहाँ पे उन्होंने कमिट किया कि उनकी जो फाइट चल रही है ना इस कम्युनिटी की, उसको जो है हम लोग लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचाएंगे। और मोदी जी ने साफ कहा कि हम लोग क्या करेंगे, एक कमेटी बिठाएंगे जो कि एम्पावर करेगी जो भी दलित कम्युनिटीज़ है और उनको जो है जस्टिस मिलना चाहिए। जो मडिगास है ना, ये अपनी कोटा के लिए जो है वो फाइट कर रही है, एससी में इसको रिजर्वेशन मिलनी चाहिए पिछले लगभग तीस सालों से। तो लगभग ये सिक्सटी परसेंट जो है सुप्री सॉरी शेड्यूल कास्टिस पॉपुलेशन है तेलंगाना के अंदर, तो इनको जो है उनमें इंक्लूड करने की जो है वो मोदी जी ने जो है कमेटी बिठाने की बात की है। तो इसमें इतना ही है और इसमें कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। एक और है deep fake video, Delhi police writes to Meta for URL. तो ये जो मेटा कंपनी है ना, दिल्ली पुलिस ने क्या किया है, जो मेटा है उसको बोला कि आप लोग जो है ना हमें यूआरएल प्रोवाइड करो उन अकाउंट का। यहाँ से जो ये डीप फेक वीडियो था ना, जो रश्मि की रश्मिका मंदना का और कटरीना कैफ का, उसको सोशल मीडिया में शेयर किया गया। तो मेटा कंपनी से जो है दिल्ली पुलिस ने डिटेल मांगी है और ये भी बोला है कि जिन लोगों ने जिन जिन लोगों ने इस वीडियो को आगे शेयर किया है उनका भी हमें यूआरएल जो है, अकाउंट नंबर जो है वो चाहिए, ताकि हम लोग उनको कड़ी सी कड़ी सी जो है वो सज़ा सुना सके। नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, sanitation worker dies of asphyxiation in Bhavnagar. अभी एस्फिक्सिएशन का मतलब क्या होता है, सांस की ऑक्सीजन कमी की मिल ना मिलने की वजह से जो है वो डेथ होना। तो जो सैनिटेशन साफ सफाई के जो वर्कर थे ना, उनकी जो है मृत्यु हो गई जब वो क्या कर रहे थे, मुंशी कॉरपोरेशन का एक जो टैंक था ना, उसको उसका जो जेट इंजन मशीन है उसको जो है क्लीन कर रहे थे। अचानक से जो है कुछ केमिकल रिलीज हुआ, जिसके बाद उनको जो है वो सांस लेना उनके लिए मुश्किल हो गया। उसके बाद हमारी नेक्स्ट न्यूज़ पे हम लोग चलेंगे जो भी इंपॉर्टेंट होगी। ये तो दिल्ली के रिलेटेड न्यूज़ है, फेस्टिवल के रिलेटेड।
उसके बाद ये ड्रग स्मगलर जो है ना, इनको एक रूट मिला। ये क्या कर रहे थे, मिजोरम के थ्रू जो है ना मणिपुर में जो है स्मगलिंग के लिए जो है वो जा रहे थे। इन्होंने एक रोड बनाया हुआ था, ठीक है, उसको जो है पुलिस ने पकड़ा है। वहाँ से क्या होता था, स्मगलिंग होती थी, ठीक है। एक एग्जावेटर के थ्रू, मतलब जो जेसीबी होती है ना, उसे एक 10 किलोमीटर का जो है पाथ बनाया था इंटरनेशनल बॉर्डर पे, जो कि इंडिया और म्यांमार के बीच में है, और उसको, उस रूट को जो है ना इन्होंने फाइंड कर दिया है पुलिस ने। तो यही इसमें लिखा हुआ है और कुछ नहीं लिखा हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ पे हम लोग चलेंगे। ये बहुत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज की। Inducing artificial rain to fix lingering pollution remains a nebulous science. तो इसका मतलब क्या है, हम लोग क्या कर रहे हैं ना, एक इंड्यूस आर्टिफिशियल रेन को जो है ना वो करने की कोशिश कर रहे हैं, क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि आर्टिफिशियल तरीके से बारिश हो, ताकि जो पोल्यूशन फैला हुआ है ना उसको हम लोग कंट्रोल कर सके। तो क्या मतलब इंड्यूस करना आर्टिफिशियल, अगर हम लोग आर्टिफिशियली रेन को करने की कोशिश करेंगे ताकि पोल्यूशन को हम लोग फिक्स कर सकें, तो ये एक नेबुलस साइंस है, मतलब इसमें हमें अस्पष्ट, नेबुलस का मतलब होता है जिसमें हम लोग क्लियर नहीं है। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि हम लोग क्या करेंगे, ट्राई करेंगे कि हम लोग दिल्ली के पोल्यूशन जो है उसको कम कर सकें। उसके लिए हम लोग क्लाउड सीडिंग का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसके लिए ये जो है पहले भी हो चुका है बहुत बार, 1940 में हुआ था, मतलब ये ट्राई सब चल रहा है, लेकिन कोई भी कंफर्म नहीं है कि क्या ऐसा हो पाएगा। तो जो आईआईटी ऑफ कानपुर है ना, उससे जो है उन्होंने एक प्लान डिस्कस किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने, उस प्लान को फिर सुप्रीम कोर्ट के पास लेके जाएंगे और उसके बाद जो है ना इसको जो है इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो है पहले भी हुआ था, नॉर्थ इंडिया में हुआ था, 20 नवंबर को किया गया था, और उसके बाद जो है ना बारिश जो है उन एरियाज़ में जो है वो धीरे धीरे ज़्यादा हुई थी। तो अगर ये मतलब प्रोसेस की हम लोग बात करें तो होता क्या है, एक एयरक्राफ्ट जो होता है ना उसको जो है क्लाउड के ऊपर से गुजारा जाता है, और वहाँ से क्या होता है, एक हम लोग साल्ट सोल्यूशन जो है ना वो बादलों के ऊपर फेंकते हैं एक सीड की तरह। उसके बाद क्या होता है, बारिश होने की जो मात्रा है ना वो धीरे धीरे उस एरिया में बढ़ जाती है। तो ये शायद प्रयोग करेंगे आगे वो, इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद ये शॉर्टेज हो गई मणिपुर में, एमपी मध्य प्रदेश में, और उसके बाद जो है फार्मर्स जो है वो काफ़ी परेशान थे कि हमें फर्टिलाइज़र नहीं मिल रहा है, खाद नहीं मिल रहा है, तो कैसे हम लोग जो है वो आगे काम करेंगे। तो यही इंपॉर्टेंट जो भी न्यूज़ थी मैंने कवर कर ली है। अगर आप वीडियो को आपको अच्छा लगा होगा प्लीज़ यार मेरे फ्रेंड लाइक करना, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, इंस्टा पे, हर जगह इसको शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच सकें। मैं पूरी समरी टाइप आपको पढ़ा रहा हूँ 8 से 10 मिनट में, आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद वीडियो होगा, आप एकदम नॉलेजेबल पर्सन बन जाओगे। तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकॉन को दबा दूँ ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन के थ्रू पता चल जाएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, कमेंट बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।